हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा पाँच हिंदी की वर्कशीट हल करेंगे, उपविषय बिशन की दिलेरी। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्रश्न एक, हाँ या नहीं में उत्तर दीजिए। तो बच्चों, नीचे कुछ वाक्य दिए गए हैं, इन्हें पढ़कर हमें इनके आगे हाँ या नहीं लिखना है। पहला, पहाड़ों के पीछे से चाँद झांक रहा था, तो यहाँ लिखेंगे हाँ। दूसरा, बाग में कीटनाशक दवा का छिड़काव हो रहा था, तो लिखेंगे हाँ। तीसरा, बिशन को गोली चलाने की आवाज़ सुनाई नहीं दी, तो लिखेंगे नहीं। चौथा, घायल तीतर गेहूँ की बालियों के बीच मरा पड़ा था, तो यहाँ लिखेंगे नहीं। पांचवा, बिशन के लिए आगे निकल भागने का रास्ता नहीं था, तो यहाँ लिखेंगे हाँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, दिए गए शब्दों में से सही अर्थ को छांट कर लिखिए। यहाँ बॉक्स में कुछ शब्द दिए गए हैं। घायल, कांटेदार, कीड़े मारने वाला, शांति, चिड़िया को रखने की छोटी जगह। हमें इन शब्दों को सही जगह लिखना है। पहला, कंटीला। कंटीला का अर्थ होता है कांटेदार। दूसरा, जख्मी, इसका अर्थ होता है घायल। तीसरा, कीटनाशक। कीटनाशक का अर्थ होता है कीड़े मारने वाला। चौथा, दड़बे, इसका अर्थ होता है चिड़िया को रखने की छोटी जगह। पांचवा, खामोशी, इसका अर्थ होता है शांति। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला, बिशन ने घायल तीतर को कहाँ छिपाया था? तो इसका उत्तर लिखेंगे, बिशन ने घायल तीतर को एक टोकरी में स्वेटर से ढककर छिपा दिया था। दूसरा, बिशन को गोली चलने का कारण क्या समझ में आया? तो यहाँ लिखेंगे, बिशन को गोली चलने का यह कारण समझ आया कि गोलियाँ शिकारियों ने चलाई हैं। तीसरा, शिकारी तीतर का शिकार क्यों करते हैं? तो इसका उत्तर लिखेंगे, शिकारी तीतर का शिकार खाने के लिए करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा, कर्नल साहब ने शिकारियों को क्यों डांटा? तो यहाँ लिखेंगे, कर्नल साहब ने शिकारियों को इसलिए डांटा क्योंकि वे खाने के लिए तीतरों का शिकार करते थे। पांचवा, घायल तीतर का इलाज किस प्रकार किया गया? तो इसका उत्तर लिखेंगे, कर्नल दत्ता ने तीतर के पैरों का जख्म साफ किया व दवाई लगाकर टेप लगाई।
चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न चार, पाठ में से शब्द युग्म छांट कर लिखिए। उदाहरण, सुबह सुबह। तो बच्चों, पाठ में आए शब्द युग्म हैं इधर उधर, दो तीन, तड़प तड़प कर, साथ साथ, छिप छिप कर, जोर जोर, कभी कभी, अभी अभी। इनमें से आप कोई भी दो शब्द युग्म छांट कर यहाँ लिख सकते हैं। प्रश्न पाँच, संयुक्त व्यंजन से दो दो शब्द लिखिए। पहला आधा क और य क, इससे शब्द लिखेंगे क्यारी वाक्य। दूसरा आधा स और त स्त, इससे शब्द लिखेंगे बस्ता बिस्तर। तीसरा आधा च और पूरा छ, छ शब्द लिखेंगे अच्छा गुच्छा। बच्चों, आप इन शब्दों के अलावा भी इन संयुक्त व्यंजनों से अन्य शब्द बना सकते हैं।
तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.